नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का अपने YouTube channel perfect study G S में। दोस्तों, हम लोग जो Bihar Daroga Mains का प्रैक्टिस सेट कर रहे हैं उसमें हम आज प्रैक्टिस सेट चार को करने वाले हैं। दोस्तों, इससे पहले हम लोग तीन प्रैक्टिस सेट कर चुके हैं। अगर उसे आपने नहीं देखे हैं तो मेरे प्लेलिस्ट में जाकर उसे देख सकते हैं। दोस्तों, मेरे चैनल पर डेली प्रैक्टिस सेट चलाया जा रहा है। दोस्तों, इसमें हम लोग सौ क्वेश्चन का प्रैक्टिस सेट करने वाले हैं। दोस्तों, मेरे चैनल पर Bihar Daroga Mains का बहुत सारे प्रैक्टिस सेट जो हम कराए हुए हैं, आप लोग जा करके उसे प्लेलिस्ट में देख सकते हैं। दोस्तों, अभी फ़िलहाल में हम Kiran Book का भी प्रैक्टिस सेट चला रहे हैं। दोस्तों, आपसे एक रिक्वेस्ट है, आप मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ इसे सब्सक्राइब कर लें और इसे लाइक करना ना भूलें। दोस्तों में शेयर करें फेसबुक, व्हाट्सएप, टेलीग्राम के माध्यम से। और दोस्तों, अगर आपको इसका पी डी एफ चाहिए तो डिस्क्रिप्शन में हम टेलीग्राम का लिंक दे देंगे, आप लोग वहां से प्राप्त कर लीजिएगा। चलिए दोस्तों, स्टार्ट करते हैं। आज का पहला क्वेश्चन हो जाएगा, कह रहा है कि पर्माकल्चर किसका पर्याय है। एक का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, ये आपको पारिस्थितिकी कृषि, पारिस्थितिकी कृषि का पर्याय है पर्माकल्चर। सिल्वीकल्चर, सिल्वीकल्चर जो होता है वह वन के वृक्षों तथा उनके उत्पादों के संवर्धन का अध्ययन किया जाता है सिल्वीकल्चर में। यह है आपको पर्माकल्चर जो कि पारिस्थितिकी कृषि का है। नेक्स्ट देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर दो। दो में आपको कह रहा है कि प्रोटीन की कमी से कौन सा रोग होता है। दो का राइट आंसर हो जाएगा option number B kwashiorkor. Protein की कमी से क्वाशियोरकर रोग होता है और प्रोटीन जो है वह कार्बन, हाइड्रोजन, ऑक्सीजन एवं नाइट्रोजन का बना होता है। क्वेश्चन नंबर तीन, तीन में कह रहा है कि एक मनुष्य की स्मृति खो बैठा है, इसके मस्तिष्क का कौन सा भाग प्रभावित हुआ। तीन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी यानी कि प्रमस्तिष्क। एक मनुष्य स्मृति खो बैठा है, इसके मस, इसके मस्तिष्क का प्रमस्तिष्क भाग जो है वह प्रभावित होता है और मनुष्य के बुद्धि, विवेक, ज्ञान का प्रमुख केंद्र जो है वह आपको सेरिब्रम है और मनुष्य का शारीरिक गतिविधि सेरिबेलम द्वारा नियंत्रित होता है। नेक्स्ट हम लोग देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर चार, कह रहा है कि किसी समूह के सदस्य को आमतौर पर स्पंज कहा जाता है। चार का राइट आंसर हो जाएगा option number C Porifera. Porifera Porifera समूह के सदस्य को आमतौर पर स्पंज कहा जाता है और यह जो है किंगडम एनिमल में आता है, किंगडम एनिमल में आता है। इसका वर्गीकरण जो है ग्रांड ने किया था। नेक्स्ट हम लोग देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर फाइव, कह रहा है कि कौन सा लक्षण लिंग संलग्न है।
फाइव का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, लाल हरी वर्णांधता अथवा हीमोफीलिया जो है आपका लक्षण जो है लिंग संलग्न है। लाल हरे रंग जो है, लाल हरे रंग दृष्टि वर्णांधता में बाधित हो जाती है और हीमोफीलिया में रक्त का थक्का नहीं जमता है। नेक्स्ट हम लोग देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर सिक्स। दोस्तों आपको कोई भी क्वेश्चन में डाउट लगे तो आप लोग कमेंट करके पूछ सकते हैं। क्वेश्चन नंबर छः में कह रहा है कि सूची वन को सूची टू से मिलान करना है। छः का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, यानी कि सारस जो है वह आपका ए का दूसरा हो जाएगा, यानी कि मल्टीपर्पज सिविल हवाई जहाज है। उसके बाद भीष्म जो है वह बैटल टैंक है और ब्रह्मोस जो है मिसाइल है और इनसेट थ्री सी जो है वह आपको सैटेलाइट है। यानी कि छः का right answer option number D हो जाएगा। नेक्स्ट हम लोग देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर सात। सात में आपको कह रहा है कि आवश्यक वसा अम्ल है। सात का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, लिनोलिक अम्ल जो है, लीन लिनोलिक अम्ल जो है यह आपको आवश्यक वसा अम्ल है। मनुष्य के लिए दो वसीय अम्ल अति आवश्यक है, एक आपको लाइनोलिक एवं एक है लाइनोलिनिक, एक लाइनोलिक एवं एक लाइनोलिनिक। लाइनोलिक अम्ल जो है यह रक्त का थक्का जमाने के लिए आवश्यक पदार्थों का उत्पादन, वीर्य उत्पादन का नियंत्रण एवं पेशियों के संकुचन को प्रेरित करता है और प्रोटीन जो है वह अमीनो अम्ल का बना होता है। नेक्स्ट हम लोग देख लेते हैं, यानी कि सात का right answer option number B हो जाएगा, लिनोलिक अम्ल। नेक्स्ट हम लोग देखते हैं क्वेश्चन नंबर एट। कह रहा है कि बाल गंगाधर तिलक ने भारतीय स्वतंत्रता संग्राम के उद्देश्य से कौन सा समाचार पत्र प्रारंभ किया था? आठ का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, केसरी। बाल गंगाधर तिलक ने अंग्रेजी भाषा में मराठा और मराठी भाषा में केसरी का प्रकाशन प्रारंभ किया था। बाल गंगाधर बाल गंगाधर तिलक ने मराठा और केसरी समाचार पत्र के संपादन से राष्ट्रवाद को बढ़ावा दिया था। नेक्स्ट देख लेते हैं। और एक चीज़ जान लीजिए कि बाल गंगाधर तिलक जो थे वह अठारह सौ तिरानवे ईस्वी से गणेश उत्सव और अठारह सौ पंचानवे से शिवाजी उत्सव मनाना प्रारंभ किए थे। क्वेश्चन नंबर नाइन में आपको कह रहा है कि हरिजन समाचार पत्र के संपादक कौन थे? नाइन का राइट आंसर हो जाएगा option number C, Gandhi ji. Gandhi ji जो थे हरिजन समाचार पत्र के संपादक थे और इन्होंने इस पत्र का प्रथम अंक जो है ग्यारह फरवरी उन्नीस सौ तैंतीस को यरवदा जेल यानी कि पुणे से प्रकाशित किया था और यह हिंदी भाषा में प्रकाशित होता था। नेक्स्ट हम लोग देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर दस कह रहा है कि भारत और तिब्बत के बीच कौन सी सीमा रेखा है। दस का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी मैकमोहन रेखा। भारत और तिब्बत के बीच मैकमोहन सीमा रेखा है। एल ए सी का संबंध भारत और चीन की सीमा रेखा से संबंध है और एल ओ सी जोन है वह भारत पाकिस्तान के बीच जम्मू कश्मीर क्षेत्र में नियंत्रण रेखा है और मैकमोहन रेखा भारत चीन के मध्य सीमा रेखा है। नेक्स्ट हम लोग देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर ग्यारह कह रहा है कि शिव समुद्रम किस नदी के द्वारा बनाया गया द्वीप है। ग्यारह का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, यह आपको कावेरी नदी के द्वारा बनाया गया द्वीप है शिव समुद्रम। और शिव समुद्रम भारत की प्रथम पनबिजली योजना है जो कि उन्नीस सौ दो में स्थापित किया गया था। गोविंद सागर झील जो है, गोविंद सागर झील वह आपको पंजाब राज्य में अवस्थित भारत का सबसे बड़ा कृत्रिम झील है गोविंद सागर झील। नेक्स्ट हम लोग देखते हैं क्वेश्चन नंबर बारह। बारह में आपको कह रहा है कि ज्वालामुखी कहाँ फैला हुआ है। बारह का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी उपरोक्त सभी, यानी कि द्वीपों में, केवल तटीय भाग में और वलित पर्वतों में, यानी कि अभी ज्वालामुखी जो है यानी कि option number D right answer हो जाएगा। नेक्स्ट हम लोग देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर तेरह में कह रहा है कि इंदिरा गांधी नहर को किन नदियों से पानी मिलता है। तेरह का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, यानी कि सतलज और ब्यास नदियों से पानी मिलता है इंदिरा गांधी नहर को। यह नहर जो है सतलज और ब्यास नदियों के संगम पर संगम पर निर्मित, जो कि हरिके बांध से निकलती है निकाली गई है और यह नहर पंजाब और राजस्थान को पानी की आपूर्ति करती है। नेक्स्ट हम लोग देखते हैं क्वेश्चन नंबर चौदह कह रहा है इसमें कि किस संस्थान ने दिव्य नयन नामक व्यक्तिगत रीडिंग मशीन विकसित की है। किस संस्थान ने दिव्य नयन नामक व्यक्तिगत रीडिंग मशीन विकसित की है। चौदह का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, यानी कि सी एस I R और C S I O. Next देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर पंद्रह कह रहा है कि किस देश ने पहली बार ताइवान को पहली बार हथियार बेचने की मंजूरी दी है। पंद्रह का राइट आंसर हो जाएगा option number C America. Next हम लोग देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर सोलह में कह रहा है कि छह अगस्त को कौन सा दिवस जापान द्वारा मनाया जाता है। सोलह का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए हिरोशिमा दिवस। छह अगस्त को हिरोशिमा दिवस जापान में मनाया जाता है। अमेरिका ने छह अगस्त को हिरोशिमा पर और नौ अगस्त को नागासाकी पर परमाणु बम गिराकर जापान को द्वितीय विश्व युद्ध में समर्पण करने से विवश किया था। जापान एकमात्र देश है जो परमाणु बम के मार झेल चुका है। नेक्स्ट हम लोग देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर सत्रह में आपको कह रहा है कि राजीव गांधी खेल रत्न पुरस्कार का नाम बदलकर क्या किया गया है? सत्रह का राइट आंसर हो जाएगा option number B major Dhyanchand Khel Ratna पुरस्कार। नेक्स्ट देख लेते हैं अठारह में आपको कह रहा है कि धार्मिक संप्रदायों तथा अन्य दलों द्वारा प्रदर्शित की गई अलगाववादी प्रथा किसका विशिष्ट लक्षण है? अठारह का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी उन्नीस सौ उन्नीस के अधिनियम का। उन्नीस सौ उन्नीस का अधिनियम के आधार पर मुसलमानों की तरह सिखों और यूरोपियन आंग्ल भारतीय तथा ईसाइयों को भी अपना प्रतिनिधि अलग से चुनने का अधिकार दिया गया, जो कि अलगाववादी प्रथा का अभीष्ट लक्षण था। नेक्स्ट हम लोग देखते हैं क्वेश्चन नंबर उन्नीस कह रहा है कि सहकारी संस्थाओं की स्थापना के लिए कौन सा संविधान संशोधन किया गया? उन्नीस का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए संतानवेरवा। संतानवेरवें संविधान संशोधन अधिनियम के द्वारा सहकारिता समिति के मूल अधिकार को स्थापित करना एवं संविधान के भाग संविधान के भाग नौ के ख संविधान के भाग नौ के ख के तहत इसे अनुच्छेद दो सौ तैंतालीस के ज से अनुच्छेद य य में शामिल किया गया। नेक्स्ट हम लोग देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर बीस में आपको कह रहा है कि पंचायती राज एक, बीस का राइट आंसर आप लोगों को बताना है। बीस का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, यह आपको एक प्रशासनिक संरचना है। पंचायती राज एक प्रशासनिक संरचना है। पंचायती राज लोकतांत्रिक विकेंद्रीकरण का उदाहरण है। महात्मा गांधी के ग्राम स्वराज के लिए ग्राम पंचायत के गठन से संबंधित प्रावधान को अनुच्छेद चालीस में अनुच्छेद चालीस में रखा गया है किसको? ग्राम पंचायत को। नेक्स्ट देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर इक्कीस। इक्कीस कह रहा है कि संविधान निर्मात्री परिषद की तदर्थ झंडा समिति के अध्यक्ष कौन थे? इक्कीस का राइट आंसर हो जाएगा option number B doctor Rajendra Prasad. झंडा समिति के अध्यक्ष डॉक्टर तदर्थ समिति के झंडा का तदर्थ समिति के अध्यक्ष जो थे वह डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद, जबकि झंडा समिति अगर आपको पूछता है तो इसके अध्यक्ष जे बी कृपलानी थे। और यहाँ पे अगर केवल तदर्थ लगा देता है तो डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद हो जाएगा। और राजेंद्र प्रसाद नियमन समिति संचालन समिति के भी अध्यक्ष थे। Option number B right answer हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर बाईस में कह रहा है कि किस आयोग ने अखिल भारतीय सेवा के पद को समाप्त करने की सिफारिश की? बाईस का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी राजमनार आयोग। आपको तमिलनाडु सरकार के द्वारा गठित उन्नीस सौ उनहत्तर ईस्वी में राजमनार आयोग ने केंद्र एवं राज्य के मध्य संबंध को मजबूत करने के लिए राजमनार आयोग का गठन किया था। दोस्तों जितना भी क्वेश्चन इस प्रैक्टिस सेट में है वो आपके एग्जाम के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन इसमें दिया हुआ है। तो दोस्तों आप पूरा वीडियो को जरूर देखिएगा।
नेक्स्ट हम लोग देखते हैं तेईस में कह रहा है कि यूरोपा क्लिपर मिशन के संदर्भ में क्या सत्य है। तेईस का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, ए और सी दोनों, यानी कि यह नासा का एक मिशन है और इसे दो हज़ार चौबीस में लॉन्च किया जाएगा। चौबीस कह रहा है कि खबरों में रहा दो हज़ार आठ जियो जियो ट्वेंटी क्या है। चौबीस का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, यह आपको क्षुद्र ग्रह है। नेक्स्ट हम लोग देखते हैं क्वेश्चन पच्चीस कह रहा है कि शंघाई सहयोग संगठन के संदर्भ में सही है। पच्चीस का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, ए और बी दोनों, यानी कि रूस, चीन और कजाकिस्तान शंघाई सहयोग संगठन के संस्थापक सदस्य है और पाकिस्तान और भारत शंघाई सहयोग संगठन के अस्थायी सदस्य है, यानी कि ए और बी दोनों सही है। नेक्स्ट हम लोग देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर छब्बीस में कह रहा है कि कोप छब्बीस शिखर सम्मेलन का आयोजन किस शहर में किया जाएगा। छब्बीस का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, यह आपको ग्लासगो में किया जाएगा। सत्ताईस में कह रहा है कि बाल गंगाधर तिलक के संदर्भ में सही कथन है। सत्ताईस का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, ए और सी दोनों सत्य है, यानी कि इसमें बायोमेट्रिक जानकारी की आवश्यकता नहीं है। और सी कह रहा है कि बाल बाल आधार की एकमात्र सरकारी आईडी है जो, माफ़ कीजिएगा मैंने क्वेश्चन एक बार और पढ़ देते हैं, कह रहा है कि बाल आधार के संदर्भ में सही कथन है। इसका right answer option number D हो जाएगा, ए और सी दोनों सत्य है, यानी कि इसमें बायोमेट्रिक जानकारी की आवश्यकता नहीं है और बाल आधार ही एकमात्र सरकारी आईडी है जो नवजात शिशुओं को जारी की जा सकती है, यानी कि सत्ताईस का right answer option number D हो जाएगा। नेक्स्ट देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर अट्ठाईस। अट्ठाईस में कह रहा है कि उस बौद्ध ग्रंथ का नाम बताइए जिसमें त्रिभुजों के लिए नियमों का उल्लेख है। अट्ठाईस का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, विनय पिटक। बौद्ध ग्रंथ विनय पिटक में त्रिभु त्रिभुजों के लिए नियमों का उल्लेख है। मुख्यतः बौद्ध साहित्य जो है वह त्रिपिटक है। त्रिपिटक की संख्या तीन है, सूत पिटक, विनय पिटक, अभिधम्म पिटक। सूत पिटक की रचना प्रथम बौद्ध संगीति में आनंद के द्वारा किया गया। सूत पिटक में बुद्ध के उपदेशों का वर्णन है और विनय पिटक की रचना उपाली के द्वारा किया गया। विनय पिटक में संघ के आचरण और नियमों का उल्लेख है और अभिधम्म पिटक की रचना तृतीय बौद्ध संगीति में किया गया और अभिधम्म पिटक में बुद्ध के दार्शनिक विचारों का संकलन किया गया है। हम आपको तीनों बता दिए, आप लोग इसे याद रखिएगा। क्वेश्चन नंबर उनतीस में आपको कह रहा है कि संविधान में अन्य देशों के उधार लेने की विशेषताओं की आलोचना करते हुए किसने कहा था कि संविधान के मौलिक विचारों के संदर्भ में किसी को भी कोई विशेष अधिकार नहीं है। उनतीस का राइट आंसर हो जाएगा option number C, doctor Bhimrao Ambedkar. Next देख लेते हैं तीस में कह रहा है कि सत्ताईस अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस को संविधान सभा की बहस में किसने कहा कि मेरा मानना है कि अलग निर्वाचन क्षेत्र अल्पसंख्यकों के लिए आत्मघाती होंगे। तीस का राइट आंसर हो जाएगा option number D Govind Ballabh Pant. Govind Ballabh Pant को संविधान सभा में दिया गया विचार अलग निर्वाचन क्षेत्र के विरोध में था। गोविंद बल्लभ पंत संविधान सभा में उत्तर प्रदेश विधानसभा से चुना गया था। दोस्तों आप मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ इसे सब्सक्राइब कर लीजिएगा और कोई भी क्वेश्चन में डाउट हो तो आप उसे कमेंट करके पूछ सकते हैं। क्वेश्चन नंबर थर्टी वन में कह रहा है कि रॉलेट एक्ट के अंतर्गत निम्नलिखित में से कौन सा एक उपाय अपनाया गया था। इकतीस का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी मुकदमे के बिना कारावास। रॉलेट एक्ट जो हुआ था वह मार्च उन्नीस सौ उन्नीस ईस्वी में लाया गया था और रॉलेट एक्ट के द्वारा बिना मुकदमा या कारण बताए किसी भी व्यक्ति को बंदी बनाया जा सकता था। रॉलेट एक्ट से मौलिक अधिकार का हनन हो रहा था। रॉलेट एक्ट के द्वारा राष्ट्रवाद को बढ़ते प्रभाव को रोकना उद्देश्य था। रॉलेट एक्ट एक तीव्र विरोध किया गया और छह अप्रैल उन्नीस सौ उन्नीस को गांधी जी ने रॉलेट एक्ट के विरोध में राष्ट्रव्यापी आंदोलन प्रारंभ किया। नेक्स्ट हम लोग देख लेते हैं question number question number thirty two में आपको कह रहा है कि नोबेल पुरस्कार विजेता कैलाश सत्यार्थी इनमें से किस संगठन से जुड़े हैं। बत्तीस का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए बचपन बचाओ आंदोलन। बचपन बचाओ आंदोलन की शुरुआत जो हुआ था वह आपको उन्नीस सौ अस्सी ईस्वी में हुआ था और शांति का नोबेल पुरस्कार कैलाश सत्यार्थी को दो हज़ार चौदह ईस्वी में दिया गया था। नेक्स्ट हम लोग देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर तैंतीस में कह रहा है कि वह क्षेत्र जहां किसान केवल सब्जियों में विशेषज्ञता रखते हैं, इस प्रकार की खेती क्या कहलाती है। तैंतीस का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, उसके हम लोग ट्रक फार्मिंग कहते हैं। नेक्स्ट हम लोग देख लेते हैं थर्टी फोर, थर्टी फोर का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। नेक्स्ट देख लेते हैं question number thirty five, thirty five का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए अट्ठाईस के जी। थर्टी सिक्स का राइट आंसर हो जाएगा option number B ninety three. Thirty seven, thirty seven में आपको कह रहा है कि निम्न को सरल करें, इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी एक। थर्टी एट, थर्टी एट में कह रहा है कि ग्रीन हाउस गैसों का सबसे बड़ा उत्सर्जक क्षेत्र कौन सा है। अड़तीस का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी ऊर्जा। ग्रीन हाउस गैसों का सबसे बड़ा उत्सर्जक क्षेत्र ऊर्जा क्षेत्र है और सी ओ टू का मुख्य उत्सर्जक क्षेत्र कल कारखानों से निकलने वाला धुआं, चिमनी, थर्मल स्टेशन से जलने वाले कोयला आदि है। थर्मल स्टेशन से निकलने वाले राख सबसे बड़ा ठोस अपशिष्ट प्रदूषक है। नेक्स्ट हम लोग देखते हैं क्वेश्चन नंबर उनतालीस में कह रहा है कि निम्नलिखित में से विश्व का सबसे लंबा रेल मार्ग कौन सा है। उनचालीस का राइट आंसर हो जाएगा option number A Trans Siberian railway. विश्व का सबसे लंबा रेल मार्ग ट्रांस साइबेरियन रेलवे है और विश्व का सबसे लंबा रेल मार्ग ट्रांस साइबेरियन रेलवे की लंबाई जो है वो आपको चौरानवे सौ अड़तीस किलोमीटर है। और ट्रांस साइबेरियन रेल मार्ग जो है यह आपको लेनिनग्राड से व्लादिवोस्टॉक तक आपको चलता है। नेक्स्ट हम लोग देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर चालीस, इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी चौवालीस, फोर्टी फोर। नेक्स्ट देख लेते हैं निम्नलिखित में से किस धरोहर स्थल में वास्तुकला की द्रविड़ स्थापत्य शैली है। इकतालीस का राइट आंसर हो जाएगा option number B Hampi. Hampi धरोहर स्थल द्रविड़ स्थापत्य शैली का है। हम्पी में हजारा मंदिर, विठ्ठल स्वामी के मंदिर, विरूपाक्ष मंदिर आदि प्रसिद्ध है और हम्पी जो है यह विजयनगर साम्राज्य की राजधानी थी। नेक्स्ट हम लोग देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर बयालीस में कह रहा है कि किस स्थान को nursery of the Bengal army कहा जाता है। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी अवध को कहा जाता है। तैंतालीस में कह रहा है कि वीडियो ग्राफिक्स में एरे, वीडियो ग्राफिक्स एरे यानी कि वी जी ए रंगीन ग्राफिक्स प्रदर्शित करने की एक प्रणाली है, यह किसके द्वारा विकसित की गई थी। तैंतालीस का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, यह आई बी एम के द्वारा विकसित की गई थी। नेक्स्ट देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर चौवालीस। चौवालीस में कह रहा है कि जी एस एल वी का पूर्ण रूप क्या है। चौवालीस का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी यानी कि geo synchronous satellite launch vehicle. Geo synchronous satellite launch vehicle G S L V का पूर्ण रूप है। नेक्स्ट हम लोग देख लेते हैं option number B right answer हो जाएगा। पैंतालीस में कह रहा है कि बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ अभियान के एक हिस्से के रूप में बालिकाओं के लिए विशेष रूप से लॉन्च किए गए बैंक खाते का नाम क्या है। पैंतालीस का राइट आंसर हो जाएगा option number B Sukanya Samriddhi. Beti Bachao Beti Padhao योजना की शुरुआत जो हुआ था बाईस जनवरी दो हज़ार पंद्रह ईस्वी को हरियाणा के पानीपत से लॉन्च किया गया था। नेक्स्ट हम लोग देखते हैं क्वेश्चन नंबर छियालीस में कह रहा है कि इस ब्रह्मांड में मौजूद प्रत्येक वस्तु जो पदार्थ से निर्मित है उसे वैज्ञानिकों ने क्या नाम दिया है। छियालीस का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, उसे द्रव नाम दिया है। नेक्स्ट हम लोग देखते हैं क्वेश्चन नंबर सैंतालीस में कह रहा है कि विशाल गिलहरी किस राज्य की राजकीय पशु है। सैंतालीस का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, यह महाराष्ट्र की राजकीय पशु है विशाल गिलहरी। नेक्स्ट देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर अड़तालीस में कह रहा है कि छुई मुई पौधे का वैज्ञानिक नाम क्या है। अड़तालीस का राइट आंसर हो जाएगा option number D Mimosa pudica. Mimosa pudica जो है छुई मुई पौधे का वैज्ञानिक नाम है। नेक्स्ट हम लोग देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर उनचास कह रहा है कि निम्नलिखित में से कौन सा स्मारक तमिलनाडु में स्थित नहीं है। उनचास का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी बेकल किला। बेकल किला जो है यह तमिलनाडु में स्थित स्मारक नहीं है। बेकल किला जो है यह केरल में अवस्थित है। यह केरल का सबसे बड़ा किला है। नेक्स्ट हम लोग देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर पचास कह रहा है कि मपुतो किस देश की राजधानी है। पचास का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, यह आपको मोज, मोजाम्बिक की राजधानी है मपुतो। और ऑप्शन नंबर बी में दे रहा है घाना, घाना की राजधानी अकरा है। नेक्स्ट देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर इक्यावन में कह रहा है आपको कि मैनेची शिंबुन किस देश का समाचार पत्र है। मैनेची शिंबुन किस देश का समाचार पत्र है। इक्यावन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, यह जापान का समाचार पत्र है। यह जापान की राजधानी टोक्यो से प्रकाशित होता है। क्वेश्चन नंबर बावन, बावन में कह रहा है कि अतिचालकता उत्पन्न होती है जब पदार्थ। बावन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, अति निम्न ताप तक ठंडा किया जाता है। क्वेश्चन नंबर तिरेपन में कह रहा है कि लिफ्ट चलायमान पीढ़ी एलिवेटर त्वरण ए के साथ ऊपर की ओर ऊर्ध्वाधर उठी रही और ए मात्रा वाले एक यात्री के द्वारा फर्श पर आरोपित बल है। तिरपन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, यानी कि M G plus M A. Next देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर चौवन में कह रहा है कि किसी ध्वनि का पिच निर्भर करता है। चौवन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, आयाम और आवृत्ति पर। किसी ध्वनि का पिच जो है आयाम और आवृत्ति पर निर्भर करता है और तारत्व जो है वह ध्वनि का तीक्ष्ण या पतला होना या मोटा होना तारत्व पर निर्भर करता है। तारत्व जो है वह आवृत्ति पर निर्भर करता है। नेक्स्ट हम लोग देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर पचपन में कह रहा है कि एक उष्ण वस्तु एक उष्ण वस्तु ऊष्मा विकिरण के रूप में अपनी ऊष्मा अपने परिवेश में छोड़ देती है और ऊष्मा हानि की दर किस पर निर्भर रहती है। पचपन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, वस्तु और परिवेश के तापमान के अंतर पर निर्भर रहती है। दोस्तों आप मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ इसे सब्सक्राइब करें और इसे लाइक करना ना भूलें। क्वेश्चन नंबर छप्पन में कह रहा है कि केरल की राजभाषा डैश है। छप्पन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए मलयालम। केरल की राजभाषा मलयालम है। मराठी भाषा आर्य भाषा समूह का भाषा है। तमिल, तेलुगु, कन्नड़ और मलयालम जो है यह द्रविड़ भाषा समूह की भाषा है। नेक्स्ट के देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर सत्तावन में कह रहा है कि ठुमरी जो अर्धशास्त्रीय भारतीय संगीत की एक आम शैली है कि रानी के रूप में किसे जाना जाता था। संतावन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी गिरिजा देवी को।
गिरिजा देवी का जन्म जो हुआ था उन्नीस सौ उनतीस में बनारसी में तथा उनकी मृत्यु दो हज़ार सत्रह में कोलकाता में हुआ। गिरिजा देवी ने ठुमरी अर्धशास्त्रीय नृत्य को अधिक लोकप्रिय बनाया था और गिरिजा देवी को पद्म भूषण, पद्म विभूषण से सम्मानित भारत सरकार ने किया था। नेक्स्ट हम लोग देखते हैं क्वेश्चन नंबर अट्ठावन में कह रहा है कि बुखार समान चिकित्सक से बुखार समान चिकित्सक से संबंधित ही वैसे ही आंखों की दृष्टि से संबंधित है। बुखार का समान चिकित्सक से संबंधित है, वैसे ही आंखों की दृष्टि से संबंधित है। अट्ठावन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, यानी कि ऑप्थलेम ऑप्थेल्मोलॉजिस्ट ऑप्थेल्मोलॉजिस्ट हो जाएगा, यानी कि ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा अट्ठावन का। नेक्स्ट देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर उनसठ में कह रहा है कि भारतीय राजनीतिक गठबंधन एन डी ए का पूर्ण रूप क्या है। उनसठ का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, राष्ट्रीय जनतांत्रिक गठबंधन। एन डी ए का पूर्ण रूप है राष्ट्रीय जनतांत्रिक गठबंधन, option number C right answer हो जाएगा। और इसका एन डी ए का गठन हुआ था उन्नीस सौ अंठानवे ईस्वी में किया गया था और एन डी ए का वर्तमान में नेतृत्व बी जे पी कर रहा है। नेक्स्ट देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर साठ में कह रहा है कि मोलर मोलरता की इकाई है, मोलरता की इकाई है। साठ का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, मोल प्रति केजी। नेक्स्ट देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर इकसठ कह रहा है कि जल की अस्थायी कठोरता इनकी उपस्थिति के कारण होती है। इकसठ का राइट आंसर हो जाएगा option number D, C A C L two और C A S O four. जल की अस्थायी कठोरता C A C L two और C A S O four के कारण होती है। नेक्स्ट देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर बासठ में कह रहा है कि निम्नलिखित नाभिकीय अभिक्रियाओं में किस अभिक्रिया में अल्फा कणों का उत्सर्जन होता है। बासठ का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। नेक्स्ट देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर तिरसठ में कह रहा है कि कृत्रिम तौर पर गैसोलीन उत्पादन के औद्योगिक प्रक्रम को कहते हैं। तिरसठ का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, यानी कि फ्रीसर ट्राप्स प्रक्रम। नेक्स्ट देख लेते हैं चौंसठ में कह रहा है कि प्राथमिक शिक्षा के मौलिक अधिकार को संविधान में कब जगह दी गई। चौंसठ का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, दो हज़ार दो में। दो हज़ार दो में छियासीवां संशोधन के द्वारा देश के छह से चौदह वर्ष तक के बच्चों के लिए अनिवार्य प्राथमिक शिक्षा को मौलिक अधिकार के रूप में मान्यता देने संबंधी प्रावधान किया गया है और इसे अनुच्छेद इक्कीस के क के अंतर्गत मौलिक अधिकार में जोड़ा गया है। नेक्स्ट देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर पैंसठ कह रहा है कि संयुक्त राष्ट्र यानी कि यू एन जनरल असेंबली की अध्यक्षता करने वाली प्रथम महिला थी। पैंसठ का राइट आंसर हो जाएगा option number B, Vijayalakshmi Pandit. Vijayalakshmi Pandit जो कि उन्नीस सौ तिरपन में अध्यक्षता की थी। नेक्स्ट हम लोग देखते हैं क्वेश्चन नंबर छियासठ कह रहा है कि संविधान का कौन सा संशोधन राजनीतिक दल बदल से संबंधित है। छियासठ का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, बावनवां संशोधन। बावनवां संविधान संशोधन जो है वह राजनीतिक दल बदल से संबंधित है और उन्नीस सौ पचासी में राजीव सरकार के द्वारा दल बदल कानून लाया गया था। क्वेश्चन नंबर सड़सठ कह रहा है कि भारत के राष्ट्रपति द्वारा प्रख्या भारत के राष्ट्रपति के द्वारा प्रख्यापित अध्यादेश को पारित करने के लिए संसद को क्या समय सीमा दी गई है। सड़सठ का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी छः महीने। अनुच्छेद अनुच्छेद एक सौ तेईस तेईस के अधीन राष्ट्रपति अध्यादेश जारी कर सकता है और अध्यादेश राष्ट्रपति तभी जारी कर सकता है जब सत्र नहीं चल रहा हो। नेक्स्ट देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर अड़सठ में कह रहा है कि संरचनात्मक हिंसा के रूप है। अड़सठ का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, इनमें से सभी परंपरागत जाति व्यवस्था, पितृसत्ता के आधार पर निर्मित समाज और औपनिवेशिक शासन। क्वेश्चन नंबर उनसठ, उनसठ में कह रहा है कि नाबार्ड एवं क्षेत्रीय ग्रामीण बैंक के नाबार्ड एवं क्षेत्रीय ग्रामीण बैंक किस शाखा किस साख स्रोत का उदाहरण है। उनहत्तर का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, यह आपको संस्थागत साख स्रोत के उदाहरण है। नाबार्ड एवं क्षेत्रीय ग्रामीण बैंक संस्थागत स्रोत का उदाहरण है। संस्थागत वित्त स्रोत से किसानों को आसान शर्तों पर ऋण उपलब्ध होता है। दोस्तों आप मेरे चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा और इसे लाइक करना ना भूलिएगा, क्योंकि इसी तरह जो वीडियो है आपके लिए हम डेली लाते रहेंगे। नेक्स्ट हम लोग देखते हैं क्वेश्चन नंबर सत्तर में कह रहा है कि सकल राष्ट्रीय उत्पाद जी एन पी तथा शुद्ध राष्ट्रीय उत्पाद एन एन पी के बीच अंतर किसके बराबर होता है। सत्तर का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, यानी कि पूंजी मूलहोश के बराबर होता है। इकहत्तर में कह रहा है कि पहली राष्ट्रीय आय समिति का गठन किया गया था। इकहत्तर का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी उन्नीस सौ उनचास में। नेक्स्ट देख लेते हैं, भारतीय अर्थव्यवस्था का विकास किस आधार पर व्यक्त किया जाता है। बहत्तर का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी प्रति व्यक्ति आय। भारतीय अर्थव्यवस्था को जी डी पी के आधार पर विकास दर को व्यक्त किया जाता है और भारत में प्रति व्यक्ति आय सर्वाधिक गोवा राज्य का है और भारत में प्रति व्यक्ति आय सबसे कम बिहार राज्य का है। नेक्स्ट देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर तिहत्तर कह रहा है कि सावित्री नदी डैश में स्थित है। तिहत्तर का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, यह आपको महाराष्ट्र में स्थित है। सावित्री ऋग्वेद में प्राणादायी देवी की प्राणादायी देवी की आराधना में गायत्री मंत्र विश्वामित्र द्वारा रचना किया गया। नेक्स्ट हम लोग देख लेते हैं चौहत्तर में कह रहा है कि I am D के द्वारा हाल ही में जारी वैश्विक प्रतिस्पर्धा सूचकांक में भारत को कौन सा स्थान प्राप्त हुआ है। चौहत्तर का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी तैंतालीसवां स्थान प्राप्त हुआ है। पचहत्तर कह रहा है कि दो हज़ार ग्यारह में भारत के संविधान में होने वाले संतानवेवें संशोधन का सरोकार किस विषय से है। पचहत्तर का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी सहकारी संस्थाओं का गठन और कार्य संचालन।
नेक्स्ट देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर सेवेंटी सिक्स। Seventy six में कह रहा है कि निम्नलिखित में से कौन संवैधानिक प्राधिकरण है, यानी कि नीचे दिए गए कूट से सही उत्तर को चुनना है। सेवेंटी सिक्स का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, एक, दो और तीन, यानी कि राज्य निर्वाचन आयोग, राज्य वित्त आयोग और जिला पंचायत जो है वह संवैधानिक प्राधिकरण है। नेक्स्ट देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर सेवेंटी सेवन में कह रहा है कि कितनी जनसंख्या पर ग्राम पंचायत का गठन किया जाता है। सेवेंटी सेवन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, यानी कि सात हजार। सात हजार जनसंख्या पर ग्राम पंचायत का गठन किया जाता है और ग्रामीण स्थानीय संस्थाओं में ग्राम पंचायत का स्थान सबसे महत्वपूर्ण है। वर्तमान में बिहार पंचायत राज अधिनियम दो हज़ार छह के अनुसार ग्राम पंचायतों का गठन किया गया है। नेक्स्ट हम लोग देख लेते हैं सेवेंटी एट। सेवेंटी एट में आपको कह रहा है कि राष्ट्रपति के निर्वाचन मंडल के सदस्य होते हैं। सेवेंटी एट का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, यानी कि एक तीन चार जो है सही है, यानी कि संसद के दोनों सदनों के निर्वाचित सदस्य, उसके बाद सभी राज्यों के विधानसभाओं के निर्वाचित सदस्य और जम्मू कश्मीर, दिल्ली और पुडुचेरी विधानसभाओं के निर्वाचित सदस्य। नेक्स्ट हम लोग देख लेते हैं सेवेंटी नाइन। सेवेंटी नाइन में कह रहा है कि फौजदारी न्यायिक श्रृंखला की जिले की सबसे बड़ी अदालत कौन सी है। सेवेंटी नाइन का राइट आंसर हो जाएगा option number B, session court. फौजदारी न्यायिक श्रृंखला के जिले की सबसे बड़ी अदालत सेशन कोर्ट है और भारत में एकीकृत न्यायिक प्रणाली का प्रावधान किया गया है। एकीकृत न्यायिक प्रणाली में उच्चतम न्यायालय शीर्ष पर है। नेक्स्ट देखते हैं अस्सी में कह रहा है कि कोयला और पेट्रोलियम के दहन का परिणाम डैश में ऑक्साइड के रूप में होता है। अस्सी का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, यह नाइट्रोजन और सल्फर के रूप में होता है। नेक्स्ट हम लोग देखते हैं क्वेश्चन नंबर इक्यासी कह रहा है कि सातवें वेतन आयोग के अध्यक्ष के रूप में किसको नियुक्त किया गया था। इक्यासी का राइट आंसर हो जाएगा option number C, Ashok Kumar Mathur को सातवें वेतन आयोग के अध्यक्ष के रूप में नियुक्त किया गया था। और सातवें वेतन आयोग जो है वह एक अप्रैल दो हज़ार सोलह से लागू है और प्रत्येक दस वर्षों पर वेतन आयोग की नियुक्ति राष्ट्रपति के द्वारा किया जाता है, यानी कि अब इसके बाद दो हज़ार सोलह से दो हज़ार छब्बीस में होगा। नेक्स्ट हम लोग देखते हैं क्वेश्चन नंबर बयासी कह रहा है कि रामकृष्ण मिशन की स्थापना किसने की थी। बिरासी का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, स्वामी विवेकानंद, यानी कि इनका विवेकानंद का मूल नाम था नरेंद्र नाथ दत्त। इनके द्वारा रामकृष्ण मिशन की स्थापना अठारह सौ संतानवे में किया गया था। नेक्स्ट देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर तिरासी।
क्वेश्चन नंबर तिरासी, तिरासी में आपको कह रहा है कि वायुमंडल के ऊपरी स्तरों में विद्यमान ओजोन अवशोषण करती है। तिरासी का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, पराबैंगनी सौर विकिरण का। वायुमंडल के ऊपरी स्तरों में विद्यमान ओजोन पराबैंगनी और विकिरण का अवशोषण करती है। और ओजोन परत में छिद्र का सर्वप्रथम उल्लेख जो हुआ था उन्नीस सौ पचासी में सामने आया और सोलह सितंबर को सोलह सितंबर को आपको विश्व ओजोन परत संरक्षण दिवस मनाया जाता है। नेक्स्ट हम लोग देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर चौरासी में कह रहा है कि शांत घाटी किस राज्य में स्थित है। चौरासी का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, यह केरल में स्थित है। दक्षिण भारत के केरल राज्य के पालक्काड जिले में स्थित एक राष्ट्रीय उद्यान है जो कि नीलगिरी पर्वत में है और अंग्रेजों ने इसका नाम शांत घाटी रखा था। नेक्स्ट देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर पचासी कह रहा है कि दक्षिण पश्चिम मानसून के तत्काल बाद बोई गई फसल को क्या कहते हैं। पचासी का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, इसे रबी फसल कहते हैं। रबी फसल अक्टूबर नवंबर में बोई जाती है और मार्च अप्रैल में काट ली जाती है। और रबी फसल में गेहूं, जौ, चना, मटर, सरसों, आलू, राई आदि प्रमुख फसल है। खरीफ फसल जो है वह जून जुलाई में बोई जाती है और अक्टूबर नवंबर में काट ली जाती है। खरीफ फसल में धान, गन्ना, मक्का, ज्वार आदि है। रबी फसल को शरदकालीन फसल भी कहा जाता है। नेक्स्ट हम लोग देख लेते हैं छियासी में कह रहा है कि भारत में सबसे ज़्यादा ताप विद्युत उत्पन्न करने वाला राज्य कौन सा है। छियासी का राइट आंसर हो जाएगा option number B, Maharashtra. Bharat में महाराष्ट्र और उत्तर प्रदेश राज्य जो है अधिकतम बिजली की खपत करता है। नेक्स्ट देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर सत्तासी, संयुक्त राष्ट्र के द्वारा प्रायोजित वर्ल्ड हैप्पीनेस रिपोर्ट दो हज़ार इक्कीस, वर्ल्ड हैप्पीनेस रिपोर्ट दो हज़ार इक्कीस में किस देश को प्रथम स्थान प्राप्त हुआ है। सतासी का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, फिनलैंड को। नेक्स्ट देख लेते हैं अठासी में कह रहा है कि निम्न में से किस राज्य में काला नमक चावल महोत्सव आयोजित किया जाएगा। अट्ठासी का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, उत्तर प्रदेश में। क्वेश्चन नंबर नवासी कह रहा है कि डस्टलिक भारत और किस देश के बीच एक सैन्य अभ्यास है। नवासी का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, यह उज्बेकिस्तान के साथ संयुक्त अभ्यास है डस्टलिक। नेक्स्ट देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर नब्बे में कह रहा था महाराष्ट्र के पालघर जिले से भौगोलिक संकेत जी I tag प्रमाणित उत्पाद घोलवट सपोटा यानी कि चीकू की एक खेप किस देश में भेजी गई है। नब्बे का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी यानी कि यूनाइटेड किंगडम में। नेक्स्ट देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर इक्यानवे कह रहा है कि पूर्वी कोलकाता आर्द्र भूमि को डैश के रूप में घोषित किया गया है। इक्यानवे का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, इसको रामसर स्थल के रूप में घोषित किया गया है पूर्वी कोलकाता आर्द्र भूमि को। नेक्स्ट देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर बानवे में कह रहा है कि बिहार के किस जिले में पहाड़ी के ऊपर पहला पहाड़ी बोट मठ का प्रमाण मिला है? बानवे का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी लखीसराय में। नेक्स्ट देख लेते हैं तिरानवे में कह रहा है कि भारतीय रेलवे के किस जोन ने सबसे लंबी मालगाड़ी का संचालन कर एक नया रिकॉर्ड बनाया है? तिरानवे का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए दक्षिण पूर्व मध्य रेलवे। चौरानवे में कह रहा है कि निम्नलिखित में से किस राज्य के झांकी को सर्वश्रेष्ठ झांकी के रूप में सम्मानित किया गया है? चौरानवे का राइट आंसर हो जाएगा option number B Uttar Pradesh की झांकी को। पचानवे में कह रहा है कि भारतीय नौसेना द्वारा हिंद महासागर के क्षेत्र में युद्धाभ्यास का नाम क्या है? पचानवे का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, इसका नाम है ट्रोपेक्स। ट्रोपेक्स नाम है नौसेना के द्वारा हिंद महासागर क्षेत्र में युद्धाभ्यास का नाम है TROPEX. Option number B right answer हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर छियानवे में कह रहा है कि खबरों में रहा माजुली द्वीप कहाँ स्थित है? छियानवे का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, यह आपको असम राज्य में स्थित है माजुली द्वीप। नेक्स्ट हम लोग देखते हैं सत्तानवे में कह रहा है कि वीर शैव परंपरा का संबंध निम्नलिखित में से किस राज्य से है? सत्तानवे का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, यह आपको कर्नाटक राज्य से है। वीर शैव परंपरा का संबंध कर्नाटक राज्य से है। बारहवीं शताब्दी में बसवन्ना के नेतृत्व में कर्नाटक में वीर शैव परंपरा की नींव पड़ी। बसवन्ना प्रारंभ में जैन धर्म को मानते थे। नेक्स्ट हम लोग देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर अट्ठानवे में कह रहा है कि लोकसभा अध्यक्ष के संदर्भ में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही है? अट्ठानवे का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, इसका अध्यक्ष चयनित किया जाता है। लोकसभा का अध्यक्ष चयनित किया जाता है। एक चीज और जान लीजिए कि संविधान के अनुच्छेद तिरानवे, तिरानवे में उपबंध है कि लोकसभा अपने सदस्यों में से अपना अध्यक्ष और उपाध्यक्ष चुनेंगे। यह आपको Bihar daroga Mains में पूछा हुआ क्वेश्चन है। नेक्स्ट देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर निन्यानवे में कह रहा है कि द्रविड़ शैली के मंदिरों में गोपुरम संबंधित है। निन्यानवे का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, तोरण पर बने अलंकृत और बहुमंजिला भवन के द्वारा। आज का अंतिम क्वेश्चन आपका हो जाएगा, कह रहा है कि भारतीय विदेश नीति जो तटस्थता पर आधारित भी का प्रारंभ किया गया था। भारतीय विदेश नीति जो तटस्थता पर आधारित थी का प्रारंभ किया गया था। हंड्रेड का राइट आंसर हो जाएगा option number C Jawaharlal Nehru. भारतीय गुटनिरपेक्ष आंदोलन के संस्थापक व्यक्तियों में महत्वपूर्ण थे आपको भारत के प्रधानमंत्री जवाहरलाल नेहरू, मिस्र के राष्ट्रपति कर्नल नासिर, युगोस्लाविया के राष्ट्रपति मार्शल टीटो। और गुटनिरपेक्ष आंदोलन का प्रथम सम्मेलन जो हुआ था उन्नीस सौ इकसठ ईस्वी में बेलग्रेड में हुआ था।
तो दोस्तों यह प्रैक्टिस सेट जो हम लेकर आए थे यह आपको Bihar Daroga Mains का प्रैक्टिस सेट नंबर हम चार लेकर आए थे। इससे पहले दोस्तों हम लोग तीन प्रैक्टिस सेट कर चुके हैं, अगर उसे आपने नहीं देखे हैं तो मेरे प्लेलिस्ट में जाकर इसे देख सकते हैं। दोस्तों यह प्रैक्टिस सेट जो था Platform Book से हम लेकर आए थे। दोस्तों आपसे एक रिक्वेस्ट है कि आप मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ इसे सब्सक्राइब कर लें और इसे ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, दोस्तों में शेयर करें फेसबुक, व्हाट्सअप, टेलीग्राम के माध्यम से। और दोस्तों अगर आपको इसका पी डी एफ चाहिए तो डिस्क्रिप्शन में हम टेलीग्राम का लिंक डिस्क्रिप्शन में हम टेलीग्राम का लिंक दे दिए हैं, आप लोग वहां से प्राप्त कर सकते हैं। तो चलिए दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।